इंसान के जीवन में वास्तुशास्त्र का महत्वपूर्ण स्थान है। यह न केवल घर के आंतरिक जीवन को प्रभावित करता है, बल्कि बाहरी वातावरण पर भी इसका गहरा असर पड़ता है। वास्तुशास्त्र एक ऐसा विज्ञान है जिसमें दिशाओं की ऊर्जा को महत्व दिया गया है। लाखों वर्ष पहले हमारे ऋषि मुनियों ने पंचतत्वों की ऊर्जा और उनके मानव जीवन पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन किया था, इसलिए वास्तु को सबसे प्रामाणिक विज्ञान माना जाता है। इंसान के जीवन में वास्तुशास्त्र का महत्वपूर्ण स्थान है। वास्तुशास्त्र घर के भीतर और उसके आसपास की ऊर्जा को संतुलित करने में मदद करता है। हमारे दैनिक जीवन में इस विज्ञान के नियमों का पालन करना आवश्यक है। सनातन धर्म में वास्तु के कई उपाय बताए गए हैं जो इंसान को सही तरीके से रूबरू कराते हैं। इसमें इंसान के जीवन की कई छोटी बड़ी बातें शामिल होती हैं। जैसे कई लोग ऐसे हैं जो अपने घर की छत पर कई सारी चीजें रखते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ चीजें ऐसी हैं जो छत पर नहीं रखनी चाहिए? चलिए जानते हैं इन चीजों के बारे में और क्यों इन्हें घर की छत पर रखना सही नहीं है। खराब फर्नीचर और कबाड़। कई लोग अपने पुराने या खराब फर्नीचर को छत पर रख देते हैं। ऐसा करना ठीक नहीं है क्योंकि इससे लक्ष्मी मां नाराज हो सकती हैं। घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है जो आर्थिक संकट का कारण बन सकता है। पुरानी और फटी किताबें। रद्दी और पुरानी किताबें भी छत पर नहीं रखनी चाहिए। ये चीजें नकारात्मकता को बढ़ाती हैं और लक्ष्मी माता की कृपा को बाधित कर सकती हैं। सूखे पौधे। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अपने घर की छत पर पौधे रखते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो वास्तु के अनुसार इसमें कोई परेशानी नहीं है। बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। अगर आप अपने घर की छत पर पौधे लगाते हैं तो सूखे हुए पौधों को हटा दें। सूखे पौधे नकारात्मकता को बढ़ाते हैं और स्वास्थ्य पर भी विपरीत प्रभाव डालते हैं। झाड़ू। घर की छत पर झाड़ू रखना अशुभ माना जाता है। ऐसा करने से मां लक्ष्मी नाराज होती हैं, जिससे घर में आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। जंग लगा लोहा और टूटी लकड़ी। छत पर जंग लगा लोहा और टूटी लकड़ी रखना भी वास्तु के खिलाफ है। ये चीजें नकारात्मक ऊर्जा को आमंत्रित करती हैं, जिससे घर के सदस्यों में तनाव और परेशानियां बढ़ सकती हैं। रस्सियों का बंडल। छत पर रस्सियों का बंडल रखना भी वास्तुशास्त्र के अनुसार अशुभ माना जाता है। इससे व्यक्ति को अशुभ परिणाम मिल सकते हैं, जो उनके जीवन में अनावश्यक समस्याएं पैदा कर सकते हैं।